केजरिवाल जेल में बेल की रहा देख रहे हैं और आपके नेता उनके लिए नई नई बीमार्या ढूंड रहे हैं जबकि राघव चड़ा लंदन खेल इंजोई कर रहे हैं आमादमी पार्टी के राजयसवा सांसद राघव चड़ा ट्रोल हो रहे हैं उन्होंने अपनी पत्नी के साथ कुछ फोटो सेर किये जिससे लोग नाराज हुए राघव इंबल्डन के फाइनल देखने गए थे अब हर पार्टी के लोग राघव को ट्रोल कर रहे हैं आमादम लोगों का ये भी मानना है कि राघव चड़ा राजनीती से सन्यास ले चुके हैं तब तो अपनी पार्टी को छोड़कर वो बार-बार विदेश चले जाता है राजनीती छोड़ राघव चड़ा और परिनीती चोपड़ा इन दिनों एक दूसरे के साथ क्वालिटी टाइ करने लगे हैं एक्स पर एक काविया नाम की यूजर ने लिखा कि केजरिवाल जी की सहत गिर रही है आप अपने मुश्किल समय में हैं और आप विंबल्डन फाइनल देख रहे हो ये अच्छी बात नहीं है एकन्ये पोस्ट में उन्होंने लिखा कि आग लगे चाहे बस्त पुश्किल समय में राघव रहता मस्ती में एकन्ये यूजर ने लिखा कि हिंदुस्तान में आग लगी है नेता जी है विंबल्डन में अमित मिस्रा नाम के यूजर ने लिखा 18 लाक का टिकट लेकर विंबल्डन में मेच देखने वाला आदमी सबसे गरीब सांसत भगवा मुझे भी ऐसा ही गरीब बनाओ वहीं कॉंग्रेस प्रवक्ता रागिनी नायक ने भी एक्स पर एक डिलीट किये गए अपडेट को लेकर विवाद खड़ा कर दिया जिसे सोंबार साम को पोस्ट किया गया था ए आई सी सी प्रवक्ता रागिनी नायक ने आमादमी पार्टी के सांसद रागव चड़ा और उनकी पतनी अभी ने त्री परिनीती चोपडा की एक तस्पीर पोस्ट की थी जो लंदन में विंबल्डन फाइनल में भाग लेते वे देखे गए थे नायक ने तस्पीर पोस्ट करते वे कैप्शन दिया था एक आमादमी 8-10 लाग की कीमत वाली टिकट खरीद कर विंबल्डन फाइनल देख रहा है हलांकी साम होते ही करीब 7 बजे पोस्ट करने के कुछी समय बाद नायक ने तुरंत पोस्ट को डिलीट कर दिया इंटरनेट पर वाइलल हुए पोस्ट के स्क्रीन सोट के अनुसार पोस्ट को 282 के व्यूज मिल चुके थे और डिलीट होने तक 1.2 के यूजस ने इसे री पोस्ट किया था नायक द्वारा पोस्ट की गई तस्वीर पर अभीने त्री परिनिती चोपडा के इंस्टरग्राम पोस्ट से डाउनलोड की गई थी परिनिती ने तस्वीर के साथ कैप्सन लिखा विंबल्डन फाइनल श्ट्रोबेरी और क्रीम और मेरा प्यार सबसे अच्छा वीकेंड कॉंग्रेस प्रवक्तार आगिनी नायक की यपोस्ट इस समय चर्चा में हैं कि कॉंग्रेस और आमाद्मी पार्टी के बीच मतभेद हो सकते हैं दोनों ही दल इंडी गडबंदन का हिस्सा है जिसमें कई अन्य विपकसी दल सामील है दोनों दलों के बीच मतभेद के बीच संभवत है तब बोए गए जब आपने हाली में हुए लोक्षबाद चुनावों में पंजाब में अकेले चुनाव लड़ने का फेसला किया हालांकि दोनों दलों ने इस मामले को सारवजनिक रूप से उठाने से परहेज किया और अराजगता के बीच एकता के संकेत दिये है खेर आपका इस खबर को लेकर क्या कुछ कहना है कमेंट सेक्षन में अपनी राय जरूर दीजिएगा धन्यवाद जैहिंद